वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स नमस्कार स्वागत है आपका जनसत्ता पर 21 जून को लग रहा सूरी ग्रहन कई माइनों में खास है इस बार कंकडा कार्य सूरी ग्रहन लग रहा है तो आए जानते हैं कि कंकडा कार्य सूरी ग्रहन क्या होता है यह किसके लिए खास होता है इसका क्या असर होता है और इस बार ग्रहन को कई नामों से भी क्यों संबोधित किया जा रहा है उसे भी हम समझते हैं इस रिपोर्ट में तो आचार्य गिर्जेश धर के मुताबिक ग्रहन काल तंतर साधुकों के लिए बहुत ही स्रेश्ट महुर्त माना जाता है इस समय के गई आराधना का पूर्ण फल प्राप्त होता है यहां उद्येश से में भी सफलता प्राप्त होती है सूर्य चंद्र और पृत्वी तीनों जब एक सीध में नहीं होते अर्था चंद्र ठीक राहू या केतु बिंदु पर ना होकर उंचे या नीचे होते हैं तब सूर्य का खंड ग्राप्त होता है और जब चंद्रमा दूर होते हैं तब उसकी परचाई पृत्वी पर नहीं परती कथा बिंब छोटे दिखाई परते हैं उनके बिंब के छोटे होने से सूर्य का मध्यम भाग भी ढगता है जिससे चारो और कंकला कारे सूर्य प्रका यानि रईवार 21 जून को कंकला करति-खंड ग्राप सूर्य ग्रहन मरग सिरा एवं आध्रान चत्र और मिथुन रास पर पड़ रहा है वहीं इस बार के सूर्य ग्रहन को वलयकार या कुंड़ ग्रहन भी कहा जा रहा है क्योंकि ग्रहन के दौरान सूर्य इसी से यानि आकार में दिखाई देगा, ये भी कहा जाता है कि इस दोरान सूरच कंगन की भादी चमकता हुआ दिखाई देगा, Ring of Fire यानि कि आग का गोला जैसे बनना, वलेकार्य सूरीग्रान के कारण सूरी के आगे चंद्रमा की आने की इस्तिती है, इसके कारण सूरी के किरने धर्ती पर नहीं पड़ पाएंगी इसी दसा को रिंग ओफ फायर भी कहते हैं पस्चिमी देशों में इस सब्द का काफी प्रियोग किया जाता है तो इस रिपोर्ट में हमने आपको बताया कि कंकला कार सूरी ग्रहन क्या होता है इसी तरह की दूसरी विपोर्ट के लिए आप बने रहें जनसत्ता के साथ नमस्कार